So it's our second day in Gulmarg. In today's video, I will let you know आपको किन किन स्कैम से बचना है और आप एक्चुअली क्या क्या एंजॉय कर सकते हो Gulmarg में। We enjoyed the gandola ride there, we did snow biking, played with snow and got to see some mesmerizing views in level 1. Gandola ride का प्राइस क्या है, gandola ride में आपको लेवल 1, 2 दोनों करने हैं कि नहीं, आपको गाइड की जरूरत है या नहीं, एंड स्नो बाइकिंग का क्या प्राइस है, ये सब कुछ इस वीडियो में अवेलेबल है। आप पूरा वीडियो अच्छे से देखिए, मैंने सब डिटेल्स में दिया हुआ है। So without any further ado, let's start today's video. तो हम होटल से निकल गए अच्छे से कवर अप होके, और जो ठंड है ना यहाँ, बहुत ज्यादा ठंड हो रही थी। और कल रात को यहाँ snowfall हुआ था। अगर आपने मेरा Gulmarg फर्स्ट पार्ट देखा होगा तो आपको पता होगा, मैंने अपनी वीडियो में डाला था। You can see that कुछ भी नहीं दिख रहा है, everything is looking white. तो धीरे धीरे यहाँ भी snow activities स्टार्ट हो रहे हैं। आज हम 10 बजे तक निकल गए, कस gandola ride के लिए टिकट्स वगैरह भी कलेक्ट करना था हमें। तो हम स्लेजिंग करके gandola ride तक जा रहे थे। ये हमारे साथ हुआ था पहला स्कैम। हमें पता नहीं था कितना दूर था, तो हम स्लेज से जा रहे थे। उन्होंने हमें कहा था कि यहाँ से जाना दूर पड़ेगा पैदल, तो स्लेज से हमें होटल के पास से gandola ride तक जाना और वहां से वापस लेने का उन्होंने 1250 पर हेड बताया था। बट जब हम वहां पहुंचे तो हमने देखा ये हार्डली 10 मिनट्स वॉक होगा और इसके लिए उन्होंने हमसे चार्ज किए 1250 rupees, which is too much. उनकी बातों से ऐसा लगता है कि आप वहां तक चल के जा ही नहीं सकते, बट बिल्कुल दूर नहीं था, बहुत सामने था। You can also choose to go by walking. Now it's upon you, आप वॉक करके जाना चाहोगे या स्लेज से। बट अगर आप स्लेज करके जा रहे हो तो प्लीज अच्छे से बार्गेन कर लीजिएगा, क्योंकि 10 मिनट्स के लिए 1250 is too much. अभी आपको मैं दूसरा स्कैम बताती हूँ जो आपको पता होना चाहिए। नीचे जब थे हम, सबने ऐसा कहा था टिकट के लिए लाइन लगती है, टिकट नहीं मिलेगा आपको, गाइड होना चाहिए, वही आपके लिए टिकट लाएगा। बट ऐसा कुछ भी नहीं था, आप आराम से टिकट कर सकते हो। एंड मैंने तो शायद ई टिकट काउंटर भी देखा था। तो आप थोड़ा सुबह निकलो, आप आराम से 5 से 10 मिनट में टिकट निकाल लोगे। सो ये जो आपने लाइन देखा वो टिकट का नहीं है, वो gandola ride के लिए लाइन था। तो ऐसा है, वो आप गाइड से टिकट करो या आप खुद करो, लाइन तो आपको इसके लिए लगाना पड़ेगा। सो हम अभी अपने टर्न के लिए वेट कर रहे थे लाइन में। एक के बाद एक केबल कार आ रही थी और लोग चढ़ रहे थे।
सो फाइनली वेट करते करते हमारा टर्न आया एंड हम जाके बैठ गए और हमारी gandola ride स्टार्ट हो गई। अब यहाँ से शुरू होता है अच्छा पार्ट। हर किसी को लगता है gandola ride क्या है, नॉर्मल माउंटेन्स के ऊपर से केबल कार का राइड है, बट नो, ये सच में एक अलग ही एक्सपीरियंस था। अभी जाते टाइम मैंने छोटा सा वीडियो रखा है gandola ride का, बट आते टाइम आपको दिखाती हूँ सीनिक ब्यूटी किसे कहते हैं। gandola ride तो आप जरूर करो, आपका दिल खुश हो जाएगा। कश्मीर आके ये एक एक्सपीरियंस है जो मैं हमेशा याद रखूंगी। हम gandola ride के फर्स्ट लेवल तक पहुंच गए थे। ये जो आपको स्टेयर्स दिख रहा है, इसी से हम gandola ride से नीचे आए एंड यहाँ तो और ज्यादा ठंड है। देखिए, मैं आपको एक सिंपल चीज सजेस्ट करूंगी। फर्स्ट और सेकंड दो लेवल है यहाँ। फर्स्ट लेवल पे ही आपको कुछ नहीं दिख रहा है, तो फिर सेकंड लेवल पे जाके करना क्या है? 700 रुपीज है फर्स्ट लेवल का एंड 900 है सेकंड लेवल का। बट आप सेकंड लेवल तभी जाओ जब आपको वेदर क्लियर दिखे, वरना आपके पैसे भी जाएंगे और आप कुछ एंजॉय कर भी नहीं पाओगे। आप देख ही रहे हो कैसा वेदर है। ऐसे वेदर में सेकेंड लेवल जाने का कोई मतलब ही नहीं है। तो हम आसपास एक्सप्लोर कर रहे थे, क्या क्या है यहाँ पे, क्या क्या हम एंजॉय कर सकते हैं। आसपास के लोग दिख रहे थे, बस दूर का कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। तो हमने बहुत सारे शॉप्स देखे, लोग समोसे, चाय, कॉफी एंजॉय कर रहे थे। हमने भी यहाँ से स्वीट कॉर्न लिया। ब्रेकफास्ट नहीं किया था हमने, तो भूख भी लग रही थी। बहुत ज्यादा ठंड हो रहा था और हमें कुछ snow activities भी करना था। तो उससे पहले हमने देखा एक अंकल भेलपूरी बना रहे थे। उनके पास soft drinks, chips and chocolates भी थे। तो हमने उनसे कहा एक तीखा करके भेलपूरी बनाने को, जो खाने के बाद धुआं निकले कान से और गर्मी लग जाए। वो दूर जो आपको दिख रहा है उस जगह पे हम खा रहे थे और फिर चल के हम इस साइड आए जहां स्नो बाइकिंग हो रही है।
ये लंबी जो आपको लाइन दिख रही है ये स्नो बाइकिंग के लिए है एंड वहां जो दूर दूर तक आपको दिख रहा है वहां पे स्नो बाइकिंग हो रहा है। स्नो बाइकिंग मैंने कभी की नहीं थी पहले, तो चलाना तो नहीं आता था, तो हमने वहां पूछा कैसे क्या करते हैं, तो उन्होंने कहा वो आपको चलाकर लेके जाएंगे और फिर आपको चलाने देंगे। फर्स्ट टाइम था तो मैंने शॉर्ट राइड करना ही ठीक समझा। ये शॉर्ट राइड का टिकट ले लिया है हमने, which was for 1000 rupees. तो हम स्नो बाइक पे बैठ गए और हमारी राइड स्टार्ट हो गई। जब हम स्नो बाइक से चल रहे थे ऊपर, जो नज़ारे थे आसपास के देखने लायक थे। While we were climbing up, we saw them coming down with the snow bikes. Everything was looking white up there. मुझे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था स्नो बाइकिंग में। It was really fun. वो जो आपको ऊपर दिख रहा है वहीं पे हम जा रहे हैं। जो शॉर्ट राइड है इसमें यहाँ तक लाते हैं आपको और आपको 15 मिनट्स का टाइम देते हैं यहाँ पे। तो जैसे ही टाइम मिला हमें, हमने कुछ फोटोज एंड वीडियोस क्लिक किए। ऊपर से आसपास का नज़ारा बहुत खूबसूरत दिख रहा था। It was looking so peaceful and beautiful. 15 minutes का एक एक पल एंजॉय किया मैंने, एक भी पल वेस्ट नहीं होने दिया। इतनी खूबसूरत जगह थी वो। I was enjoying that moment और मैं आसपास का सब कुछ भूल गई।
And I was playing with the snow just like a kid. बहुत सारे फोटोज भी क्लिक किए थे हमने। If you want to see more photos and short videos, you can check that out on my Instagram ID. So that's me. आते टाइम भैया ने मुझे दिया था चलाने को। वीडियो बनाते हुए ये भैया आ गए थे बीच में, चलो कोई नहीं। सो वहां पीछे आपको दिख रहा है, वहां से मैंने भैया को दे दिया था चलाने, क्योंकि काफी स्लोपी था और मुझे अकेले चलाने में डर भी लग रहा था। बट मेरे फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस से बता रही हूँ, आप snow activities में स्नो बाइकिंग जरूर करो। लॉन्ग राइड नहीं तो शॉर्ट राइड, बट करो। मेरे शॉर्ट राइड का एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा था। हर तरफ स्नो एंड उस पे आप स्नो बाइकिंग कर रहे हो। It was a great experience, I loved it. मेरा एक्सपीरियंस और हैप्पीनेस आपको मेरे एक्सप्रेशन से ही पता चल रहा होगा। बस बहुत सारी मस्ती करके वहां से अब हम निकल रहे थे। हमने ऊपर वहां बहुत सारे ओपन रेस्टोरेंट्स देखे, बट हमने वहां खाना प्रेफर नहीं किया क्योंकि आपको दिख ही रहा होगा कितना ठंड हो रहा है, सब कुछ सफेद दिख रहा था। मैं नीचे जाकर अच्छे से एक कोजी प्लेस में लंच करना चाहती थी, तो मैं यहाँ से gandola ride की तरफ मूव कर रही थी। But let me tell you guys, level 1 के नज़ारे जो थे ना, इतने खूबसूरत थे। The scenic view was so pleasing and mesmerizing. I can't explain you guys in words.
तो हम gandola ride के पास आ गए and we were following how the cable cars were coming and going back. While we were doing so, suddenly snowfall started again. Snowfall को थोड़ी देर एंजॉय करके हम gandola ride के लिए लाइन में लग चुके थे एंड फिर हमारी gandola ride स्टार्ट हो गई। Gandola ride के बारे में जितना बोलूं कम है। दूसरी जगह पे केबल कार्स का नहीं पता, बट कश्मीर में बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस था। Gandola ride में बैठे इतने ऊपर से जब आपको स्नो कवर्ड माउंटेन्स दिखे और पूरा स्नो कवर्ड वैली दिखे, मतलब बता नहीं सकती कितना अच्छा लग रहा था। एंड माउंटेन्स के साथ लंबे लंबे दियोदर ट्रीज पे भी स्नोफॉल हो रखा था and it was looking so mesmerizing. It was really a beautiful experience and I surely recommend you guys to do this. You will love it. So हम आ गए थे नीचे and this is the place जहां से gandola ride के लिए जाते हैं। उसके बाद हम स्लेज की मदद से अपने होटल के पास तक जा रहे थे और अभी भूख भी लग रही थी बहुत, तो हम फिर से बख्शी रेस्टोरेंट पे आ गए। काफ़ी कोजी प्लेस है एंड काफ़ी अच्छा एम्बियंस है। I showed you on my previous video. So we ordered one chicken Kashmiri pulao and some Kashmiri chicken gravy, one naan served with some salads and mooli ki chutney.
And then this mutton kebab. If you are a hardcore mutton lover, then you gonna love this. खाना बहुत अच्छा था यहाँ का। अगर आप Gulmarg आ रहे हो then you should try this.
पूरा दिन बर्फ में खेलने के बाद सर में दर्द हो रहा है बहुत ज़्यादा। एंड हमने वहाँ पे बख्शी रेस्टोरेंट में लंच किया था। हम फिर से वही रेस्टोरेंट पे इसलिए गए थे क्योंकि खाना सच में बहुत बहुत अच्छा था वहाँ का। और आके मैं थोड़ा देर रेस्ट कर रही थी एंड now it's 6:30 और 7 I guess, या 6:30 PM and हमने मैगी लिया है, I will show you. तो मैगी खाएंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे और आज जल्दी से खाना खा के सो जाना भी है क्योंकि कल सुबह सुबह हमें निकलना है पहलगांव के लिए। तो चलिए पहले मैगी खाते हैं।
सो बहुत ठंड हो रहा था, so we ordered Maggi from the restaurant below. Maggi खाकर हम जल्दी डिनर के लिए गए जो हमारी बुकिंग में इंक्लूड था। खाना अच्छा था एंड यहाँ के ओनर भी काफ़ी फ्रेंडली थे। All the details of this hotel is there in my previous video, you can check that out. आज का वीडियो मैं यही रैप अप कर रही हूँ क्योंकि खाना खा के हमें जल्दी से सोना है और कल सुबह हम जा रहे हैं पहलगांव। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे then please do like, comment and share and please subscribe to my channel. Kashmir के और वीडियोस आ रहे हैं। Till then be safe, be protected and happy travelling.